नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर पंजाब की राजनीति से आ रही है, जहां हड़कंप मच गया है। Arvind Kejriwal ने चीफ मिनिस्टर भगवंत सिंह मान को पंगु एक कठपुतली चीफ मिनिस्टर बनाने का फैसला कर लिया है और वहां Bibhav Kumar, वही विभव जो भी कुछ दिन पहले तक तिहाड़ में था, swati maliwal की पिटाई के केस में उसे चीफ मिनिस्टर ऑफिस का चीफ एडवाइजर बना करके नियुक्त किया जा रहा है। खबर इतनी शॉकिंग है कि बवाल मच गया है। एक आरटीआई एक्टिविस्ट ने सबसे पहले इसका खुलासा किया, बताया कि किस तरीके से न सिर्फ Bibhav Kumar को वहां पे चीफ एडवाइजर के रूप में नियुक्त किया जा रहा है, बल्कि भगवंत मान के जितने भी पर्सनल स्टाफ थे, जो उनके पीएस वगैरह थे, ओएसडी थे, उन सबको बाहर करने का ऑलरेडी फरमान जारी कर दिया गया है। मतलब अब दिल्ली से Arvind Kejriwal पूरी तरीके से कमांड में रहेंगे पंजाब की सरकार को लेकर। मतलब पंजाब की सरकार अब चलाएंगे Arvind Kejriwal. तो कुमार विश्वास ने तो यही कहा था बहुत पहले कि पंजाब में वो मुख्यमंत्री की तरह काम करना चाहते हैं। आज शीश महल से बाहर क्या निकले, ऐसी खबर आ गई, सारे लोग हैरान हैं। पहले एक आरटीआई एक्टिविस्ट मानिक गोयल की खबर आई, फिर उसके बाद दो दो अखबारों ने इसे कंफर्म किया, अमर उजाला ने, आज समाज ने, और उसके बाद तहलका मच गया। मनजिंदर सिंह सिरसा आ गए, पंजाब के जो नेता प्रतिपक्ष हैं खैरा साहब वो आ गए मैदान में, और सारे लोग कह रहे हैं ये तो अनर्थ हो गया, ये पंजाब के साथ एक अपमान, पंजाब के इसको कह सकते हैं कि आन बान शान के ऊपर Arvind Kejriwal ने कुठाराघात किया है। वो तमाम रिएक्शंस पे आऊंगा मैं, राजनीति क्या हो रही है, क्यों हो रही है, वो भी समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन जो खबर मानिक गोयल ने दी वो क्या है? Shocking development. As per my sources, Bibhav Kumar, PA to Arvind Kejriwal, has been quietly installed as the chief advisor to Punjab CM Bhagwant Mann. Yes, the same Bibhav Kumar who was jailed for allegedly assaulting swati maliwal at the Delhi CM residence. Report suggests that several rooms in Punjab CM house were clear to accommodate him.
He is now positioned to control all operations in the CM's residence, acting on direct orders from Arvind Kejriwal. In a stunning move, remaining closest aides, OSDs and advisors of CM Bhagwant Mann have been removed, though official announcements are yet to be made. If all true, this is nothing short of catastrophe for Punjab. With Bibhav's appointment, any remaining autonomy of the CM's office has been handed over to Delhi, leaving CM Punjab virtually powerless. बात बिल्कुल सही है। जो ये आरटीआई एक्टिविस्ट जो जानकारी ये दे रहे हैं, शॉकिंग है कि तमाम OSDs और बाकी लोगों जो जो भगवंत मान के नजदीक थे उनको बाहर कर दिया गया है। हालांकि इस खबर के ऊपर अभी आम आदमी पार्टी चुप है। दो दो अखबारों ने छापा है, अमर उजाला, आज समाज। और ये खबर अगर है तब तो ये तो बहुत ही बवाल मचाने वाला है। आगे ट्वीट में क्या लिखा, if CM Bhagwant Mann truly cares for Punjab, he should stand against this takeover. Instead his silence speaks volumes, perhaps a sign of his love for kursi over Punjab and Punjabis. बोले जरा सा भी अगर पंजाब की इज्जत का ख्याल है भगवंत मान साहब, आप कुछ बोलें। कौन है ये विभव? ये विभव दिल्ली सरकार में ये सीएम साहब के पीए थे जब Arvind Kejriwal चीफ मिनिस्टर थे, और तमाम मंत्रियों को उंगली पर नचाते थे। Arvind Kejriwal से जिसको भी मिलना है, जो भी बातचीत करनी है, जो कुछ करना है, वो Bibhav Kumar के जरिए ही काम हो सकता है, अदरवाइज नहीं। ये इतना सगा है, इतना बड़ा हमराज है कि बड़े-बड़े मंत्रियों से भी ज्यादा बड़ा घर इसे अलॉट किया गया था। कई सारी चीजें जो आम आदमी पार्टी को जानते हैं वो अच्छी तरीके से इस बात को समझ पाएंगे कि Bibhav Kumar Arvind Kejriwal का आंख नाक कान है। अब उसे चंडीगढ़ भेजा जा रहा है। क्यों? भगवंत मान साहब से विश्वास उठ गया, उनके लिए कमरे खाली कराए जा रहे हैं। वो वर्चुअल कंट्रोल होगा, वर्चुअल कंट्रोल होगा Arvind Kejriwal का। तो आप देखिए, जो लोग कहते हैं कि भाई ये तो सत्ता का त्याग करते हैं, बड़े दानी हैं। ये जो प्रभु श्री राम से और भरत की कहानी सुनाई जा रही थी, ये तो रिमोट कंट्रोल गवर्नमेंट चलाएगा पंजाब का। और जैसे ये खबर आई तो मनजिंदर सिंह सिरसा ने भी इस खबर के ऊपर अपनी जानकारी इकट्ठा की और उसके बाद ट्वीट किया। बीजेपी लीडर ने क्या कहा? Sources inside Punjab CMO tell that Bibhav Kumar PA to Arvind Kejriwal, who was accused of assaulting Swati Maliwal, has been quietly given the charge of chief advisor to CM Bhagwant Mann ji. All other closest aides of Mann Saab have been removed. And now Bibhav will be controlling all operations directly, answering to Kejriwal. This is a shocking takeover. Punjab is being treated as Kejriwal's colony, while Mann Sahab is reduced to a puppet role. I urge Mann Sahab, who talks of Bhagat Singh and other revolutionaries, to take a stand against this attack on Punjab and its sovereignty. Mann Sahab, you are a Punjabi first and Kejriwal's disciple later. Hope you remember this. Attack शुरू हो गया। बात सही है, वहां पे सरकार को पंजाब की जनता ने चुना है, किसी बाहरी वाले से, किसी केजरीवाल से गाइड होकर के सरकार चलाने की अनुमति नहीं है। लेकिन उनको कुर्सी अगर प्यारी है, मनिंदर सिंह बोल रहे हैं कि भाई तो पंजाब की इज्जत का मखौल उड़ रहा है, केजरीवाल ने अपने आदमी को बिठा दिया तुम्हारे सिर के ऊपर, आप तो कुछ कर ही नहीं पाओगे। और जब सिरसा साहब ने इस खबर को कंफर्म किया, इस तरह का ट्वीट किया, उनको भी कोई जानकारी मिली, तो फिर पीछे क्यों रहते कांग्रेस पार्टी के वहां नेता प्रतिपक्ष जो हैं सुखपाल सिंह खैरा, उन्होंने भी ट्वीट किया, if the below news about tainted Bibhav Kumar being appointed as chief advisor to CM Bhagwant Mann is true, it means Arvind Kejriwal has taken control of Punjab directly in his hands, which is highly deplorable and abject surrender of Punjab by Bhagwant Mann. Remember, this Bibhav is the same person who was jailed for beating up MP Swati Maliwal. लीजिए, कांग्रेस ने भी ऐलान कर दिया कि यह आदमी बर्दाश्त नहीं होगा, यह आदमी बर्दाश्त नहीं होगा। तिहाड़ जेल में रह करके आया, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट हर जगह इन्होंने हाथ पैर मारा, लेकिन स्वाति मालीवाल का केस जो है इतना मजबूत था कि इनको जेल जाना पड़ा।
आम आदमी पार्टी, दिल्ली सरकार, यहां भी जब Arvind Kejriwal मुख्यमंत्री थे तो Bibhav Kumar के जरिए ही ऑपरेट करते थे। अब Bibhav Kumar को भेजा जा रहा है पंजाब, तो इसका मतलब यह है कि virtually Arvind Kejriwal has taken control of Punjab government. यह है सत्ता की ललक, यह है पावर का नशा। अब भगवंत मान क्या करेंगे, आम आदमी पार्टी के तमाम लोग वहां क्या करेंगे, विपक्ष कैसे इस मुद्दे को उठाएगा, ये देखना बाकी होगा। लेकिन बहुत ही शॉकिंग न्यूज है। आप देखते रहिए capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।